हाई आल वेल्कम ठो एनादर वीडियो अफ क्लास 12 बिजनस माथमेटिक्स एसमा हामी मेजस अब डिस्पर्शन को बारे माच शर्चा गरने सहूं यो पार्ट वान हो एसमा हामी दू योडा इम्पोर्टेंट मेजस लाए कवर गरने सहूं यो वीडियो बैसलर लेबल प्रोग यो प्रोग्राम्स मा अध्यान गरने स्टुनेट और को लाइगिए बनी यो वीडियो ते तिनी महत बौन्च तेसलर एसला आंड समोहर न होला विदाओट विस्टिंग मास टाइम लेस्ट गेट स्टाइड ओके सही बंदा पहला हामी चर्चा गर सहूं वाई दो वी नीड मेज़स अब डिस्पर्शन कीना यो मेज़स अब डिस्पर्शन को आमला आउशत्ता परसा तो मेज़स अब डिस्पर्शन बुजन गंदा पहला तबहला थोड़ा जानकारी राखना परसो मेज़स अब सेंट्रल टेंडेंसी को बारेमा यो मेज़स अब सेंट्रल टेंडे त्यों डेटा को Central Value या Average Value को दियो त्यसको बारेमा आईडिया दिन्सा हमलाई Mages of Central Tendency ले त्यस बाई Mages of Dispersion ले हमलाई कोसको आईडिया दिन्सा Mages of Dispersion ले हमलाई Data को Variability को बारेमा जान करी दिन्सा Variability मननाले B A को जुन Data Points जरूशन या Value जरूशन त्यों आपनो Central Value या Average वन्दा कोसरी Scatter रहे काचन या Spread रहे काचन त्यसको बारेमा हमलाई जान करी दिन्सा Mages of Dispersion ले जसते दु योटा Data को Average सेम उन्ना सक्सा तरह तिन योड़को Variability फरक उन्ना सक्सा For example, माननो स्तपाइस तंगा First Data Set इसतो शा यहर दही दिन सयो Data Set 1 इसतो शोख तोश को पहिला वालीउस पाइफ दोसर वालीउस असर थेण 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 15 थेण थेण 20 रहो 25 सपोज माननो सामली यो Data Set को Mean निकालियो मीन निकालने तरे काऊंच यह सपपई लाइ जोड एरो डिवाइड बाइड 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 फाइफ को रन ये बनी एसको आशर 15 आऊच एक सिनको लागी बुजन उसकी एसको आशर 15 आया सो यो डेटासेट को एवरेज कदियो 15 ओ ये सलामी सेंट्रल वैल्य बनी बनना सक्षां तेसे गरना योटा औरको डेटासेट सा डेटासेट टू तेसको सपई वैल्यूस अरू सेम चा माननुस 15 15 15 15 15 15 ठीक येसको बनी एवरेज ये आमले निकालने बनी कदिया हुँँशा 15 याने रतबाई अरुन सक्णों से कि दू योटासेट को एवरेज त सेम चा तरह यो डेटासेट हरू सेम चा ये न इन योडिश को वेरिबलेटी या भिन्नाता केश अलग लग चा जस्ते पोहिले वाला डेटासेट मा बड़ी वेरिबलेटी पाएंच वेरिबलेटी कसरे आपने आमली येवड़ा सिम्पल एग्जाम्पल जस्ते यान इरो पोहिलो वेल्यो वेल्यो फाइप सा अने स्को एवरेज 15 जा तरह 5 रा 15 को बीच मा डिफ्रेंस साखे चाहे ना चाहे ना त्वेंटी रा 15 को बीच मा चाहे चाहे ना स्प्रेड या स्कैटर भाई गाशन तरह सेकेंड डेटा सेट मा अरना सकनों जा यो दीएको डेटा रो येसको अबरेज को बीच मा कुनी बिने डिफ्रेंस है ना या निरा हम रो इस्प्रेड या स्कैटर नेस करी सा जीरो शव मनि बनने गर्षा चाह ящ ये इसको अध्वांटेज एती मात्र सकी यो शजिल वुँटा तरह प्रैक्टिकल ली धरहेने कम यूज़ुँजू यू अलिकर इंपोर्टेंट मनेगो क्वाथाल देविएशन तेस्पीसी मीन देविएशन रसाय वन्ना बड़ी प्रैक्टिकल्ली यूस्फुल रा इंपोर्टेंट मनेगो लास्ट वाला स्टांडर्द देविएशन यो पार्ट मा आमी केवल सुरू को दुई योटा मेजस अब डिस्परिशन को बारे मत चार्शा करनेशों रेंज रो क्वाथल देविएशन तो लेस्ट मूँग फोर्वड ओके यानिर सामीस अंगा फर्स मा रेंज रेंज बनेगो जो परिभास या definition एकदम सजिलो उंच्अ range बनने को difference हूँ, कुसको difference? सो ये बन दा highest रा सो ये बन्दा lowest value को difference DA को data मा जो सबसे highest value उँझा रा सबसे lowest value उँझा ये सबसे lowest value उँझा दिसको अंतर या difference लामिकी बनने गर सो range बनने गर सो so mathematically range निकालने तरिगा range like by the way capital R बनने रो लेखिं सा यह निकालने formula होंजा largest item या तब समा highest item पनी लेखना सकना होंजा highest value लेखदा पनी होंजा highest observation लेखने बनी होंजा so largest item L, L means largest लोगेस्ट है लोगेस्ट है ना largest minus smallest item S so range को formula की होंजा L minus S यो पोहलो formula हामी बनने गर्सों absolute measure बनने बनने गरीज़ यह उटा औरको formula होंजा coefficient निकालने अथो आ रिलेटिब मेजर बनने गरीज़े तेसलाई S ना आमी यह उटा ratio determine गरसा so coefficient of range निकालने तरिका होंजा L minus S divided by L plus S और जो यो coefficient होंजा यो हमेशा unit free होंजा यह को कोनी बनी unit होदा ना unit free को मतलब कस्तो just like for example तपाईले rupees 50 होद रुपीज 30 गटाई दिनू वह वने तपाईको answer rupees 20 आउसा मतलब answer rupees में आउसा याने रुपीज वने को unit हो ठीक तर यहरी आमले rupees 50 लाई rupees 30 ले divide गर दिनी ओपने unit पनी काट्टींच रत भाईको योड़ा ratio बन जा याने रा जस्ते ओलेको लागी बने 5 by 3 एसमा कोनी पनी unit होदा ना जबा हामी coefficient निकाल साँ ते थिखेर आमी divide गरर निकाल साँ सो डिबाइड गरर निकाल निकालने पनी S मा कोईली पनी unit होदा ना तेसले यसला unit free measure बने रहा बनने गरीएंज़ सो रेंज निकालने formula क्यों जा आमरो L-S coefficient of range निकालने formula होँज L-S divided by L plus S एकदम easy साइद लाओर को यहरो ओब सो सेगेंड मा सामिसंग Quartal Deviation Quartal Deviation मा जाननु पढ़ने कुरा Quartal Deviation मा दू यहोटा Quartal सरु को प्रोइक गरेंज़ Quartal बने को के हो DA को data लाइट 4 बराबर भाग मा बिभाजन गरने या divide गरने values अर लाइग Quartal बनेंज़ सो यदि यहो तबाई को data हो बने पसी यह लाइट 4 बराबर भाग मा डिभाइड गरने को लागे हमलाइ तीन ओड़ा पॉइंट चाहिन से 1st point, 2nd point, 3rd point यह ठीक 20 मा परने point ला हमी median अथवा 2nd Quartal बनें Q2 यह 1st वाला जुन से यह लाइट लोवर Quartal या Q1 बनेंसर लास्ट वाला हमी 3rd Quartal या अपर Quartal बन्चों, ठीक? सो यह रना सकनुन से यह लाइट Quartals अरले DA को data लाइ कथी पार्ट मा डिभाइड गरेंगाचन 4 ओडा, equal पार्ट मा डिभाइड गरेंगाचन Hence the name Quartals सो लोवर Quartal या 1st Quartal लाइ Q1 बनें सिंबल द्रा दिनोट गरेंच Copy मा लेकदारें, आमी एसरी लेक्षों खासमा Q1, अपर Quartal लाइ Q3 लेकिंच This is Q3 तेसो भए या निरा यह उटा नया टाम आई राच Interquartal range Interquartal, यह रनुस Interquartal Interquartal को मतलब होंच Quartal हरो Bits को जस्ताइ Intercollege बनना लेकिंच Intercollege Competition को मतलब होंच College हरो Bits को Competition Interquartal range को मतलब होंच Quartal हरो Bits को difference Range बनेंगो तर difference होंदा है और ले बखरा या थे हो So यह दोड़िदा मा ठूलो कुन होंच Q1 रा Q3 मा Of course Q3 डुल होंच So Q3 बड़ Q1 घटाओने यह फॉर्मला लेक धारी तक पहला यह तो फील आउनो परेगे L-S को यानि रहे L को काम Q3 ले गरदेश S को काम Q1 ले गरदेश So फॉर्मला सेम नहींच इसको नाम क्योंच Interquartal range IQR यह पज़िए होंच Semi-Interquartal range यो दो इटामा Slightly Difference चा पहलो वाला को नाम Interquartal हो दोस्तों को नाम Semi-Interquartal हो Semi को मतलब बंच यह ला हमने Divide by 2 बनी गरदेश आधा गरने वाई यही Semi-Interquartal range ला हमी Quartal deviation बनी बनी बंच Shortcut मा लेकदारी QD लेकेंच निकालने तो रिगा क्योंच Q3-Q1 divided by 2 माथे वाला पार्ट बनी को Interquartal range हो रो Divide by 2 गरने बित्ती गए यह बने आल्च Semi-Interquartal range So S ला बनने गरेंच Quartal deviation ना जुक्किनो वाला Quartal deviation को फॉर्मला होंच Q3-Q1 by 2 जब की Interquartal range को फॉर्मला होंच Q3-Q1 S माँ Divide by 2 गरे देना ठीक औरी सेम अगाड़ी जस्ते यह बना Coefficient of Quartal deviation होंच Q3-Q1 Divided by Q3-Q1 यह फॉर्मला लेक दाहरे में इक्जाक्ली तपहला S को फील आउनो बर्यो L-S Divided by L-S Q3-Q1 ले गरवेच So, formula चाहिए अगाड़ी जस्ते हो खासे अफ्ट्यार होदाना याद गरना यसमा challenging के रहांच Q1-Q3 कसरे determine गरनी So, let's see How to calculate Q1 and Q3 यह दुईटा लाइचे कसर निकालनी So, यह दुईटा calculate गरना को लागी हामिसंग Series अनुसार या Data अनुसार को formula होंच जस्ता ही यह दुईटा इंडिविजूल Series दीएगो सा जाने रो value जरु कमा द्वारा Separate गर दीएगो सा बने First quartile Q1 निकालने formula होंच bracket N plus 1 by 4th item या टॉम पनी लेखना सकना होंच N plus 1 by 4 आईदा द्यान राकना होला 4 कि नमने quatile याने रो so divided by 4 Q3 निकालने formula माथी जस्ते होंच खाली याने रो अगाडी 3 बने नमबर ले multiply गरींच So 3 times N plus 1 by 4th item Discreet series को लागी Discreet series मामिसंग के होंच यह दुईटा वेरिबल होंच रो frequency होंच यह दुईटा कुरा रोयकोंच individual मा frequency होथा न So discrete series मा Q1 निकालने तरीका से माथी जस्ते हो खाली याने रो capital N लेकन पर्श Capital N को मतलब total frequency हो मागी सब सेमच N plus 1 by 4th item रो Q3 यह Q3 हो हलका correction करनो वाला Q3 निकालने तरीका 3 times N plus 1 by 4th item से मागार जस्ते हो फॉर्मला और फाइनली पालो आयो continuous series को continuous series मा Q1 निकालने फॉर्मला होंच L plus यह L हो lower limit होंच L plus N by 4 माइनस C F अपन F into H यह symbol होरो को meaning रो value चाह तबाई example मा भूजनोंच रामर संग Q3 को फॉर्मला होंच L plus 3 N by 4 minus C F अपन F into H यह दू यह दू यह दा formula हेरदा हेरदा लगभग सेमच थाली यानिर N by 4 उन्च राइनिर 3 N by 4 उन्च 80 difference रही दा सो कुन फॉर्मला कुन थाइप को देटा को लागी लाग्स तसलाई रामर संग लर्न करनु वाला individual मा small N को उन्च discrete मा capital N को उन्च रा continuous मा तोटली दिफरेंट सा formula N by 4 3 N by 4 रा और बागी यानिरा parameters या variables रू चनाई दान संग ओके नव वी विल सी examples for better understanding सो सबसे पलाइद दम सिंपल कुईशन वाट सुरू गरदे सा आमी DA को डेटा बाट रेंज रहा यासको को एफिशेंट डिटर्माइन गर्ली सो यो डेटा हो हेरना साखनूं सा 12, 25, 46, 80 32, 64, 85, 40, 55, 70 यह सरी कौमा कौमा लगा रहा DA को सबने की बन सा यह सलाई यह इंडिविजूल सिरीज बन सा यह exam को लागी तित्ती रेंज निकालनी रा तिसको को एफिशेंट निकालनी सो कसरी कालकुलेशन गरनू पर सा यह सिंपल सा यह रनूस सो यह बना फर्स फामली के नोट गरनू पर सा लार्जेस्ट आइटम रेंज को लागी लार्जेस्ट आइटम L सो कुछ से समस सबसे ठोलो अपकोर्स 85 राइट 85 ठोलो सा सो 85 मने को के हो L यही डेटा सेट मा smallest item S कटी सा सबसे स्यानो कुछ स 12 यह smallest item साक्यों और मैं की values अरो को use मने हो दने समा सो लार्जस रो smallest item नोट गरी सेगी बैसी रेंज निकालने तरिकांचा L-S 85-12 गरने 73 कोदी साजलो सा राकोईफियन निकालने फार्मलांचा L-S divided by L plus S 85-12 divided by 85 plus 12 वाल्यू 0 माठी वड़ा हेरा राकन वाला 73 अपन 97 आजा यह जसलाइड डेसिमल मा कन्वर्ट गरने 0.7526 वेरे सिम्पल एक्जाम्पल एन टू एजी आई केवल एसमा दू यह अटा नंबर वड़ा क्यालकुलेशन होंचा जस्त तबाईले लार्जस रा स्मॉलेस्ट छोट्ट्याउन साथन बर्योएता साक्यो क्वेशन नंबर टू मा डेटा वड़ा क्वाथाल्ड डेवीशन रो एसको कोईफिशेन निकलतों यह इंपोर्यम्पर्टन सा क्वाथाल्ड डेवीशन रो कोईफिशेन डित्रमाइन गरने यह यह देटा डेटा दिय एक्जाम मा मा आयाको कोईशन हो 2072 exc. Jenkins ये नमबर मा आया को सा, क्लास 12 को business mathematics को paper मा, so 20, 25, 23, 18, 17, 26, 22. अब आम ले मेनेस मा के द्यान दिननु परसा वंदा है, कोईली बनी को आथाल deviation निकालनु परेवाने, सबसे पहला तबहले दिये को data लाई, arrange गरनु परसा, ये एरेंज को मतला मिला होने, स्यानो देगी ठूलो को क्रम मा, या ठूलो देगी स्यानो को क्रम मा, हामे जेनरली स्यानो देगी ठूलो को क्रम मा मिला होसां, that is called ascending order, आई, ascending order मा मिला होने परसा, तेस्पसी बला formula लगाओने, आमले, so let's see the solution, सबसे स्यानो को देटा मा सबसे स्यानो कोंच, 17, 18, 20, 22, 23, 25, 26, टोटल कती ओडा वेल्यूशन हामे संग, साथ ओडा वेल्यूशन हाई, काउंट करना सकनूंच, अब सिंज याने रा कामा कामा लगाए रा देएको डेटा सह बने, येसला हमे क्ये बनने करसा, इंडिविजुल सीरीज बने साई, इंडिविजुल सीरीज को लागी Q1 कसरे निकाली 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 ने फॉर्मला हमे न प्लस वन बाई फोर्थ आइटम, भरकार मयलता बाला बताते है, येन को ठामा कती राखने हो, 7, because there are 7 values, 7 प्लस 1 बाई 4 गर दिन्यों बने कती है, जो सेकंड आइटम की न मने 7 प्लस 1 गर दिन्यों बने 8, 8 लाई 4 ले इवाइट गर दिन्यों बने कती होंच, येन को मतलँ हो पोजिशन काउंट करन्यों, फर्स्ट आइटम सेवैन्टीन हो, फर्स्ट आइटम कदी हो 18, सो 18 लाए बनने गरिंच सेकेंड आइटम सो यहाने रामर कथी आंसर आयो 18 आयो सक्क्यों यो एक्सलेंटिंग ओर मा मिलाएगो डेटा एरनो अला इता क्वेशन हेर न है न यो मिलाएगो डेटा हेर एर लेगन्यो 18 अब क्यू 3 को पालो सो क्यू 3 निगालने तरिकांच सो 3 ता स्ता हो देस्ते है एनको बेल्यू 7 जो 7 प्लस 1 8 8 बाइ 4 बनेगो 2 2 इंटो 3 6 आइटम आयाल सो सेटों इस्तान मा परने संख्या जो 6 पोजिशन मा परने नमबर कुनो 25 हो सो 25 हायल सामरो Q3 को रुप मार्ट हेकस निगालने एकदम सजिलो सो अब क्वाटाल डेविशन सो देगो उनाले क्वाटाल डेविशन को फॉर्मला क्यों से Q3 माइनस Q1 बाइ 2 So 25-18 by 2, 25-18 बनेगो 7, 7 by 2 बनेगो 3.5 रख कोईफिशेंट निकलने तरीका Q3-Q1 divided by Q3 plus Q1 माथी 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 तोला प्लस वाल्यू जरू सुब्स्टिटूट गरना हुँँज़ 25-18 बनेगो 25 plus 18 रख को एंसर है अलसा 0.163 यो कोईफिशेंट बनने चीज हमेशा थभायको 1 बन्दा कौमा आउसा हाईस्ट वैल्यू जरू जरू 1 बनी आउदना मैक्समम केसिसमा आउन सतनी बनेगो 1 बन्दा स्यानो नम्बर ने उनसा इदा सो एथी खायाल गरनो वाला स्वाइलेको लागी 0.163 आंसर बैसको सक्यों हाई थासे गारूत सही न लोरको कुईशेंट एरू है इदा ओके, सेम टाइप अप कुईशेंस यानिरो क्वाथाल दीशेंट निकालनी उर तेसको कोईशेंट निकालनी उर देटा तपहला दीएगी सा अब तो तपहला आइपन याल सा पहला के गुटन बड़ सामली एसेंडिंग ओर मा मिलावन बड़ साइद अब यानिरो अंतर केसर डिफ्रेंस के वला अगाड़ी बाला क्वेशेंट मन्दा अलिकति द्यां देरे यानिरो वला यानिरो आमसंग तीन शेहे दुई आठ वड़ा बैल्यू जो यह बंदा अगड़ी साथ वड़ा थियो है सेवन प्लस वन बाई फॉर क्यू वन को लागी यह सर निकाल दाहरी इग्जैक्ट अब एको दुई यस्तो टाइप को एंसर आए रहा थे हो पॉइंट मात आया अब यहनू सही तक्किया अग्या अग्या यानको तरहमा 8 plus 1 by 4, तरह वेट, 8 plus 1 बनिको 9, 9 by 4 गरनको डिया मने इत 2.25 आया अप, यान वसत पाइंट मा पाइंट मा आयप निकाल आ कासर ऐ ब्रेक गनने अबढ़ासे , आन तरह सुनन मोल्हा, यानवस protectleri is directly value लॹाएगुतु आ मोले लेखने तरीका क्यों जो सही बंदा पहिला या अगाडी कोस्ण ख्यारनों जो टू बोलागी तपाई लेखनों जो सेकेंड टॉम या सेकेंड आइटम लेखदा बने जो जाई सेकेंड आइटम प्लस सेकेंड पॉइंट बंदा पशाधी केंश हो टू फाइफ सो यहां 0.25 लेखनों से अब शेकेंड पसी आऊने कुण तो उंच हुझा थॉपर फाइटॉट उच राइटॉच पसी क्या आऊच थॉपर इपिएट नेक्स्त थॉपर हैं बात हुझा थॉअ भाली हाम या लेख चाहूं थॉपर या थॉपर आइटम बढ़ फेरी तपायके गरनाुँच है एक चो 2nd पुस याओनि के उन्जा? 3rd उन्जा, so 3rd और अनि माइनस करतीने आमिले 2nd इतम ले, is equal to, so अईलेको लागी यानिर आमिस संग 2nd आइतम कुण्चा, यो ascending order मा मिलाइचा येको डेटा यरनो ला, 2nd आइतम कुण्चा 46, so 46 प्लस 0.25, अनि 3rd आइतम कुण्चा 51 उन्जा, 51 म सेकंड आइतम मनेगो 46, ये इकोरा यानिर डिरेक्ली लेगो मोईले, 46 प्लस 0.25, ब्रैकेट 51 माइनस 46, सेकंड आइतम, प्लस 0.25, अनि 3rd माइनस 2nd, यो 0.25 कीन लेगो, कीन मने यानिर, 0.25 प्लसाइटी 25 स, 0.25 जत्यों स, तेट्तिने यानिर आमिले लेखन बोर साइथा, अब ये इतरी गाले, आमली Q3 निगाले नियो, सो येसको एंसर दो 47.25 आइसेग्यो, अब Q3 को पालो, 3 times n plus 1 by 4, राइसलाइस सिंप्लिफाई गरने मने ये तपायगो एंसर 6.75 आइतम है रास, अब येसलाइ कोसरे ब्रेक गरने येन उस तो यो, 6.75, ता सबसे बगला है य 7,000, 7th item, अणि माइनस कसलाइ गरने, 6th कलाइ माइनस करने, येसरी फॉर्मला तब यापे बनावन वाला, शुरुबात यावड गरने, या आड़िया होसा, अब 6th item कुनो, चरिटों इस्तानमा परने संग्या कुनो, यानिर 70, 70, अणि 7 इस्तानमा परने 75, तो ये value राग अबिनोस, तबाइको अशर हायल सा, 73.75, हाई, रा कोथाल देविएशन निकलने फॉर्मला, अज यूजवल अगार जसते ही, Q3-Q1 by 2, आंसर इस 13.25, रा कोईफिशेंट निकलने तरीगा, Q3-Q1 divided by Q3 plus Q1, वैल्यूज रपूट गरनूस, रा तबाइको अशरा होसा, 0.219, अशर, खिकसा, सो येसमा नाया कुरा एती बात्र ब, पॉइंट बन्दा पसाड़ी, येधी 2575, येस तो आया को सरवनी, येसी ब्रिक गरन्यो, इवन पॉइंट बन्दा पसाड़ी 5 को लागी बनी, तबाई सेम फंडाई अप्लाई गरन्नो सकनो उन्स, उन्हत इसको है ओक लेसे देग्सक्रिशिण क्वेशिन नूमर फॉर क्वाथल डिवीशन निकालनों सरकते प्रेशिन निकालनों स्टेवेशन निकालनों स्या बक टो बैक सेम थैप को क्वेशन से ओली रासने यहां या निरा 2075 set B को गुशन हो 8A नंबर को एसमा तमाला bonus दिएको सा bonus बनेगो variable हो X हो number of worker बनेगो frequency हो so X रख एफ को form मा data दिएको सा बनेगो कि हो discrete series बनेगो discrete series so discrete series को लागे कसर निकालने तो ओईले समा हमले दूइचा example individual series को लागे तर discussion करें यो discrete series हो पहला डेटा बुझनूस कस तो सीरीज हो discrete so कसर निकालने से इसको लागे क्वाताल दिएको सा जो कि discrete series हो so S मा आमले टेबल बनावन परसा सुरूमा जस्ता ही bonus लेकिंगो आमले number of workers त्योंबनेगो frequency योड़ा लास मा योड़ा column थापनोंच cf एसको full form होंच cumulative frequency बन्चे सला है cumulative frequency shortcut मा cf लेकिंच हमेशा cf बनने column बनावन वाला येदी तबला योटा discrete series या continuous series दिएको सा रख वाताल deviation निकालने बने को सा बने अब यो bonus अथमा variable हमेशा ascending order मा होनो परसा ascending order मा शोगी साने अरनोस्ता है 50 55 70 80 मिला ये दिएको सा सो सेम लेग दिए आमले number of worker as it is जसर equation मा दिएको सा अब तबहले cf कसरे निकालने यो cf निकालता है यो number of worker यो तबहले नोकी bonus तो यह स्वामा 4 आपाई 4 copy करने ना 4 same to same copy करने अब यो 4 मा यो 3 add करने औहुँँँचा cross my add करने औहुँचा 4 मा 3 add करने पसी गोदी हुँचा 7 यो 7 मा 5 add करने हुँचा 12 12 मा 4 add करने हुचा 16 लास मा कोदी हाया 16 आयो यो 16 बने होता पाई हो total frequency होंच हो आम यह लेख साँ capital N equals to 16 capital N राइद याद करने होला symbol capital N याद करने होला symbol capital N याद करने हामले यह टेबल बनाया आले हो यह टेबल बनाय सेगे भी सिए अब इसको calculation यह रूनोस सो यह आमरो टेबल बने सेगे कोदी हो यह इसको calculation मा Q1 निकाल इंच शुरूमा Q1 निकाल तारी formula अगाड जस्ते हो खाली यह capital लेखेंच आई यह विचार गरने होला discrete series मा capital लेखने पर साब्यों so capital N plus 1 by 4th item capital N मने को 16 हो 16 plus 1 by 4th item मने को 4.25 हो अब यह थोड़ा अशा दिमाग आपनो ठीक राखनू वाला अगाड़ी वाला question individual series को थियो त्या निरो point I सेके पसे हमले कसरे break गरेऊं त्यों अलग कुरा हो यह example discrete series को हो discrete series मा पन यहर नुस्ता यानिरो 4.25 point मा आया को सगी सहना छो तरह S लाई अगाड़ी वाला तरीका जस्तो गरीता हैना किना मनी यह था series ने फरगोंदा है सो S को लागे तपाई के गरना हुँँचा चाहे जुन्सुके नंबर आवला जुन्सुके नंबर आयता पनी तपाईले के गरना पड़शे S लाई look in CF cumulative frequency मा हेर ने हुँँ यो कॉलम मा हेर नुपरशा आगी पूरे हेर नुपरशा जो 4.25 काई निर छा? काई चाहे यानिर? 4, 7, 12, 16, काई चाहे यो? चाहे नौ यह दि चाहे न वननी यो बंदा ठीक ठूलो जस्ट ग्रेटर यो बंदा जस्ट ग्रेटर या ठीक ठूलो कुँचा cumulative frequency मा 7 चाहे नौ अफ़कोर्स, 7 तो 4.25 मनना ठूलो कुँचा यानिर 7 तो 7 को सीधामा परने यो तपाई को आंसर हुँचा 55 7 को सीधामा परने, 7 एंसर हुथा न, 7 को सीधामा परने बोनस आंसर हुँचा बोनस कटियो 55 हो, 55 तपाई को क्यू ओन हू अब Q3 को लाइगी, फॉर्मला हुँचा 3 ताइमस N प्लस 1 बाई 4 तो वैल्यूज ओर रागदे बेजी, एसको आंसर हुँचा 12.75 यो 12.75 लापने काहा खोजने हुँचा हामली, CF मा खोजने हुचा वाकाईने रा, 4, 7, 12, 16, 12.75 तो पाईनो हुचा तो वैल्यूज ओर यो वन्दा ठीक ठूलोग उचा 16 गो सीडा मा परने नंबर गुणो 80 हो, 80 तपाई को Q3 होंचा येसरी आमली पुट्टा लगाँ परसा, तो डिस्क्रीट सीरीज सजिलो हुचा जुन्सुखें नंबर आयए रवनी CF मा खोजने येदी तो नंबर बेट्यो वने, तिसको सीडा वाला आंसर हो आंसर हमेशाहाんな यहां 1st column यह variable वाला column मा बेट्टिन्स येदी तो नंबर बेट्ये नंबनी, तो वंदा, जस्ट ठूलो हैंनो परसा, आमली CF मा रो तेसको सीधा वाला वेरिबल को बैल्यू लीनियो ठीक्छा रब क्वाटायल देविशन निकलने फर्मला अगार जस्ते होई न यो तबाई आपे गरना सपनोंच अहिले गुलागे आंसर 12.5 आए राशा इसको रब क्वाटायल देविशन निकलने फर्मला अपनी सेमो आंसर इस 0.185 अप्रोक्सिमेटली है सक्क्यो इजी नेशा प्वाटायल देविशन निकलने फर्मला थेसको कोईफिशन चाव्डाइ ट्यानीर आपनी मत बाला एक्स्टा गराई धिराजवे स्मो इसमो इसमो इसमा पाला रिटन देविशन नमबर ओ वर्कर देविशन लेह में तरीगा यानुस 50 to 100, 100 to 200, 200 to 250, 250 to 300, 300 to 400 कसे मां 50 को difference है, कसे मां 100 को difference है, ये सरी तो पाइको fluctuate हुना सक्सा है अलगलग difference हुना सक्सा, कुनी प्राब्लम होदा न अनि यानि रो number of worker अधबा frequency दियेगुसा ये जुन लेखेगुसा, येसलाइ class interval बनेंसा है 50 to 100, 100 to 200 Islamic class interval बनसा है, ग्लाइस इंत्रवल भाएको data लाई continuous series बनसा, Islamic continuous series बनसा है, ये grouped frequency distribution बनि बनेंसाहिता, फो याननि रो ये यावडा continuous series बन्याले सीरीस आया है, ये आन्डिर हैरनो ला important है, आपेस पेना कोरें दे जो जो हईता सुरुमा रेतन ज़स्ता हूँ कोंसा, आपेस के नमबरRÅ और स vrij झ्या पॉलाम आमले थोपन बर सो, सी अप निकालने एक दम सजील लो तरिगा सो, वहला यह 5 लाई, सेम लेखनुस, 5 संगा 709, 12 बो, 12 प्लस 8, 20 बो, 20 प्लस 6, 26, 26 प्लस 2, 28, सो या निरो आनको वैल्यू 28 आयो, टेबल तागाटी जसते हो, खासे यहसमा, नाय आकोरा के बनी बोगा अब हो, क्यालकुलेशन कसरे करने था, सो लेस्स सी, या आम्रो टेबल सो देशा, सो यहसमा, Q1 निकालना को लागी लेखने तोरिगा एनुस, 4 Q1, अनि या, N by 4, डॉंट राइट, N plus 1 by 4, यहो दाना, कॉंटिनियस स्रीज मा, के वल के होंज़, N by 4, ध्यान दिनियो उता प 4 ले डिवाइड गरिए बजीको तिया आया, 7, यो नमबर लाई, का निरा खोजने, आमली, C F मा खोजने, सो C F मा खोजने उस्ता, साथ देखी राखने बाद सा, का निरा, साथ बंदा ठीक ठूलो कुंच, 12 चा किसे, साथ बंदा ठूलो 12 हो, 12 को C दामा परने, क्लास तपा अब अब तपाई, Q1 निकाल ने इग्जाट फॉर्मला लगाँनोंच, Q1 निकाल ने फॉर्मला उनच, L प्लस N by 4, minus C F, अपन F into H, यो फॉर्मला हो, L वनने को लोवर लिमिट, कसको लोवर लिमिट? जुन तपाईले या च्लास इंटरवल लेखनो भाच, Q1 को च्लास इं वैले उनच, 100, तेस्पसी N by 4, N by 4 बने को 7, हामले अल्डेड निकाल इसे गयाते हूं, C F, C F को मतलब होंच, जुन तपाईको Q1 वाला क्लास स, हाईना, 100, 2, 200, यो क्लास बन्दा, ठीक माधी परने क्लास को C F, अथवा तपाई, एसरी बूजन उसकी, पहला तपाईले को अधियो, 12 लाई हेरर, आमले यो क्लास इंटरवल पत्ता लगाया हूं, तर यो फॉर्मलामा, C F को मतलब होंच, जुस्ट माधी परने वाला लेखने हूं, जुस्ट माधी परने जुन यो क्लास स, 5, 200, तेस्ट को C F आमले लेखने हो, अथवा 5 लेखने हो, अथवा 5 लेख जुन यो 100 to 200 बने क्लास स, S को C रामा रहेगो number of workers कती हो, 7 हो, एसला मनने कती हो, F frequency, so F into H, H को मतलब होंच, जुन तबाले यो क्लास लेखने बादच, 100 देखी 2 से, S को difference या gap कती हो, तेसला H बनच, so 200 वड़ा 100 गटाई दिन वाला, 200 वड़ा 100 बने को H होंच, जुन यो 100 ब अब यसला हमले simplify गर दिन वाला, 128.5714, तरा हमले यो कुरा बिटसीन वगएने की, या अनिरो ततबाई को रुपीज 100 लेख्ये कुछ, सो अन्तिम मतलबाई 100 ले मल्टिप्लाई गर दिन वाला, येदि 1000 अबने पिजी 1000 ले मल्टिप्लाई गर दिन वाला, सो या अनिरा answer 3N by 4 हो, सो 3 into 28 by 4 गरने वने 21 आया, का खोजने ये सलाई, CF मा खोजने, 6 काई नेर 21, 6 है नाई, 20 तरा हमले लेखे हूं, Q3 lies in the class 252, 300, अब यसमा आमी फॉर्मला एपलाई गर सो, फॉर्मला एपलाई गर दाहरी या नेरो लेख्ये कुछ, फॉर्मला एपलाई गर दाहरी य CF upon F into H माधि जस्तेयो, L गो वैल्यू गो गतियोंच, 250 उन्च, L बनेगो 250 उन्च, अणी 3N by 4 बनेगो 11 वैल्यू, CF बनेगो कुणो, जस्ट माधि वाला, कुण माधि वाला, अईले कुछला ये रहाने आमले, 26 अई, तरा 26 मन्दा ठीक माधि परने कुणच, यानिर 20, यान बनेगो 30 से वड़ा, 25 से गटाई दिन योगने, 50 उन्च, आउस इसको, है, एसला है सिंप्लिफाय गर्दा ये थी आयो, एसला है बनेगो 100 गर्दीनि यो, रा, final answer ये थी आई रहास, क्यालकुलेशन एकदम इसला, खाली, कुन वैल्यू कावडर टिपने रकोसेर राखनी, तेत्ति द्यांदे रतबाई ये रहन वलाईता, अब फॉर्म्ला लगाओने पालो, सो, क्वाथायल डिपीशन को फॉर्म्ला उंच, ये ये अगाटी जसताई, वैल्यूर राग्दीनी, सिंप्लिफाय गर्दायर ये थी आंसर आई रहासे इसको, अब कहीशन तपाया लाए, शेलफ प्रैक्टिस को लागी दीन्जु, तेसला रामसंगा ट्राय गर्णनो वला इता, सो, ये शेल्फ ट्राय या शेल्फ प्रैक्टिस प्राइब्लम्स हुन, लोस्के करिको मार्स हो को आए बाता बिजन्य और एक्टम सेसेफcket रहां सेली और मुआ कोवहाता कोवहाच पूपिशंक रही आपवाच लाके स्कुच